Hello friends, welcome in Law Guru channel. मैं जितेंद्र कुमार सिंह आज बात करेंगे टॉप टेन current Affairs की। दोस्तों आज तारीख हो गया 20 जून 2020 और आज बहुत सारे इंपॉर्टेंट current Affairs निकल के आ रहे हैं जिसके बारे में बात करेंगे। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ भी अवेलेबल है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का current affairs. World refugee day कब मनाया जाता है? वर्ल्ड रिफ्यूजी डे 20 जून को मनाया जाता है। आज तारीख हो गया 20 जून और आज के दिन ही वर्ल्ड रिफ्यूजी डे मनाया जाता है। इसको Hindi में कहते हैं विश्व शरणार्थी दिवस। विश्व शरणार्थी दिवस मनाने का मकसद क्या है? यह दिवस विश्व भर में शरणार्थियों की स्थिति के प्रति जागरूकता बढ़ाने हेतु मनाया जाता है। शरणार्थी लोगों के साहस, शक्ति और संकल्प के प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए मनाया जाता है, जिन्हें प्रताड़ना, संघर्ष और हिंसा की चुनौतियों के कारण अपना देश छोड़कर बाहर भागने को मजबूर होना पड़ता है। शरणार्थियों की दुर्दशा की ओर ध्यान आकर्षित करने के लिए और शरणार्थी जो हैं उनके समस्याओं का हल करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। जो व्यक्ति, जो व्यक्ति प्रताड़ित किए जाते हैं वो किसी भी रीजन से किए जाते हैं, जैसे उनको पॉलिटिकल रीजन भी हो सकता है, रिलीजियस रीजन भी हो सकता है, या उसके अंदर युद्ध के डर हो सकता है, या विदेशी युद्ध के कारण भी हो सकता है, या किसी चीज़ का डर हो सकता है, या उसके जान का खतरा हो सकता है। किसी भी रीजन से जो व्यक्ति दूसरे देश में जाकर शरण लेते हैं उन्हें ही रिफ्यूजी कहा जाता है, उन्हें ही शरणार्थी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, और जब भी विश्व शरणार्थी दिवस 20 जून को मनाया जाता है तो एक थीम के साथ मनाया जाता है, एक उसका मकसद होता है। ठीक है दोस्तों, दो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि जब भी विश्व शरणार्थी दिवस से रिलेटेड अगर क्वेश्चन पूछा जाता है दो क्वेश्चन मेन रूप से बनता है। जो पहला है विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है, तो 20 जून को मनाया जाता है। विश्व शरणार्थी दिवस 2020 का थीम क्या है, 2019 का थीम क्या है, 2017 का थीम क्या है। ठीक है दोस्तों, तो हम देखेंगे एक एक करके कि इसका थीम क्या है। 2020 का थीम है कि एवरी एक्शन काउंट्स, हर क्रिया मायने रखती है। ये है 2020 का थीम। 2019 का थीम क्या है? 2019 का थीम था कि शरणार्थियों से हमारा वैश्विक रिश्ता है। 2018 का थीम था अब से कहीं ज़्यादा हमें शरणार्थियों के साथ खड़े होने की ज़रूरत है। 2017 का थीम था कि शरणार्थियों को हमारी आम मानवता का जश्न मनाने के लिए गले लगाओ। नेक्स्ट, किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने संगठनों के लिए कार्यस्थल तत्परता संकेतक विकसित किया है? ये है IISc Bangalore. Indian Institute of Bangalore ने कार्यस्थल तत्परता संकेतन जो है विकसित किया है।
इस संकेतक का प्रयोग कहाँ है? इस संकेतक का खास तौर से प्रयोग किसी भी संस्था, संगठन या कंपनी में प्रयोग किया जा सकता है। यह एक सलाहकार उपकरण जैसा कार्य करेगा जो यह बताएगा कि कोरोना महामारी के बाद जिस जगह यानी जिस वातावरण में काम कर रहे हैं वो कितना सुरक्षित है, वहाँ किसी तरह के जोखिम है अथवा उन्हें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, ये संकेतक जो है बताएगा। नेक्स्ट, आप ये देख सकते हैं पिक्चर, यही है Indian Institute of Science Bangalore. Next question, विश्व निवेश रिपोर्ट 2020 किसके द्वारा जारी की गई है? ये है UNCTAD के द्वारा जारी की गई है। UNCTAD क्या होता है? ये United Nations Conference on Trade and Development. Next, UTI mutual fund के नवनियुक्त सीईओ का नाम बताइए। ये है इम्तियाजुर रहमान, ये बिहार के रहने वाले हैं, आप पिक्चर में देख सकते हैं। ये हैं इम्तियाजुर रहमान जो यूटीआई म्यूचुअल फंड के नया सीईओ के रूप में नियुक्त किए गए हैं। नेक्स्ट, आयुर्वेदिक फेस मास्क पवित्रापति को किसके द्वारा विकसित किया गया है? ये विकसित किया गया है रक्षा प्रौद्योगिकी उन्नत संस्थान के द्वारा। ये आप मास्क देख सकते हैं, यही है मास्क। इसकी खासियत क्या है? इसकी खासियत है कि ये खादी के कपड़े, केले के छाल, मकई फाइबर, सोयाबीन फैब्रिक, बांस आदि से बने मास्क होता है। न केवल कोरोना के संक्रमण से बचाव करता है, बल्कि यह स्वास्थ्य के लिए भी लाभदायक होता है। साथ ही साथ इनमें आयुर्वेदिक जड़ी बूटी जैसे हल्दी, नीम, तुलसी, एलोवेरा, मजिस्टा आदि की डाई की हुई होती है। ठीक है दोस्तों, जो शरीर के लिए लाभदायक होता है। और जो नॉर्मल मास्क जो मार्केट में मिलता है उसमें केमिकल लगाया जाता है, केमिकल लगा हुआ होता है जो शरीर के लिए हानिकारक होता है। नेक्स्ट, पंकज त्रिपाठी को किस राज्य में खादी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? बिहार राज्य में खादी के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। आप देखे होंगे, ये हैं अभिनेता पंकज त्रिपाठी, बहुत सारे मूवी में कार्य कर चुके हैं। और खादी को प्रोत्साहित किया जा रहा है, बहुत अच्छी बात है। खादी और भारत के सबसे बड़े खादी मॉल को बढ़ावा देने के लिए प्रोत्साहित भी किया जा रहा है। नेक्स्ट, भारत को हाल ही में कौन सी बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया है? आठवीं बार। भारत को हाल ही में आठवीं बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया है। एक सौ बानवे वोट में से भारत के पक्ष में एक सौ चौरासी वोट पड़े हैं, जबकि भारत को अस्थायी सदस्य चुने जाने के लिए केवल 128 वोट चाहिए थे। ठीक है दोस्तों, सिर्फ 128 वोट चाहिए था, एक सौ चौरासी वोट मिला है। कितना में से? एक सौ बानवे वोटों में से। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश सरकार ने भारतीय सेना के शहीद परिवारों को मिलने वाली आर्थिक सहायता राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया है? 50 लाख रुपया। उत्तर प्रदेश सरकार ने भारतीय सेना के शहीद परिवार को मिलने वाली आर्थिक सहायता राशि को बढ़ाकर दोगुना करते हुए 50 लाख रुपया कर दिया है। योगी सरकार की कैबिनेट की बैठक को सर्वसम्मति से मंजूरी कर दी गई है। नेक्स्ट, रेलवे ने हाल ही में चीन की सिग्नलिंग और टेलीकम्युनिकेशन के साथ कितने करोड़ का करार रद्द करने की करने का निर्णय कर लिया है? ये है चार सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का जो है डील को रद्द करने का निर्णय कर चुका है। नेक्स्ट, इनमें से किस राज्य की कैबिनेट ने नीट परीक्षा पास करने वाले सरकारी स्कूल के छात्रों को 10% आरक्षण देने की मंजूरी दे दी है? ये है तमिलनाडु कैबिनेट। तमिलनाडु राज्य की कैबिनेट ने नीट परीक्षा पास करने वाले सरकारी स्कूल के छात्रों को 10% आरक्षण देने की मंजूरी दे दी है। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching video.